देखिए, ये वो ऑर्चर्ड है जिन्होंने जिसने हमें सिखाया है कि हमें वैरायटियों पर किस प्रकार से सिलेक्शन करनी है, जिससे हमारे हम हमें प्रोडक्शन प्रॉपरली मिल सके। हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं अनीश अमरेक। आज जो मैं आप लोगों से वीडियो शेयर करने जा रहा हूँ, वो करने जा रहा हूँ कि आपको M9 rootstock पर कौन कौन सी वैरायटी पर जाना चाहिए। अगर आपकी जो सिलेक्शन है वैरायटी को लेकर अगर गलत रहेगी तो जो आप प्लांट मेरे सामने देख पा रहे हैं तो उसके जो रिज़ल्ट है वो कुछ इस कदर रहेंगे। देखिए, काफ़ी कॉल्स आई थी मुझे, लोग कहते हैं कि M9 को लेकर कि हमारे प्लांट्स में ग्रोथ नहीं है, और जब हमने उनसे रीज़न जानने की कोशिश की कि प्लांट में विगर की सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम वो क्या है, तो लोगों ने हमसे उनने शेयर किया कि जो उन लोगों ने M9 rootstock पर जो ग्राफ्ट कर रखा है वो कर रखा है अपना स्पर टाइप वैरायटी, जैसे आप अपना सुपर चीफ ले लीजिए, स्कारलेट स्पर ले लीजिए, जो आपका रेड कैप हो गया और रेड कान जैसी वैरायटियाँ उन्होंने M9 rootstock पर ग्राफ्ट कर रखी है। और जिसका जीता जागता जो जो प्रूफ है यहाँ मेरे पास है, ये भी मेरी M9 rootstock पर ये जो आप प्लांट देख पा रहे हैं, ये सारे टोटल मेरे पास पचास से साठ पौधा है। ये रेड कैप वैरायटी का है M9 rootstock पर। ये प्लांट आप देख रहे हैं, ये 2017 की plantation है। आज देखिए कितनी साल होगी इसे, कम से कम छः साल से लेकर ये प्लांट कुछ इस कदर है। हम इसमें फ्रूट ले रहे हैं, बीच बीच में हमने जो है plantation भी कर रखी है इसमें। अब देखिए, ये नीचे रेड कैप था, मैंने इसमें चिप बल्ट ग्राफ्ट किया गाला का। जो प्लांट हमारा आप ये देख पा रहे हैं, इसकी यही कंडीशन थी। Rootstock M9 का वही था, उसके हमने गाला ग्राफ्ट किया, चिप बड लगाया। अब आप इसका विगर नोटिस कर सकते हैं। ये देखिए, ये वही प्लांट है जो एक टाइम में जिसने बढ़ना छोड़ लिया था, जब हमने इसमें गाला जैसी वैरायटी को डाला तो रिज़ल्ट कुछ इस तरीके के हमारे सामने आए हैं। और एक चीज़ शेयर करना चाहूँगा कि ये जो आप देख पा रहे हैं टोटल, ये टोटल स्पर टाइप पे है और इनका जो न्यूट्रिशन है वो सेम ही है, जो हम फर्टिलाइज़र इसमें यूज़ करते हैं वही इनमें किए जाते हैं। और ये हमारा King Roat का प्लांट है, सेम ईयर।
सेम ईयर King Roat का प्लांट है, सात साल का, ये 2017 में इसकी ये भी plantation हुई थी और इसके साथ साथ हमने जो ये गाला के प्लांट लगाए थे। और आपको मैं रेड कैप जो है वो मैं आपको दिखा चुका हूँ। इसलिए जितने भी हमारे नए बागवान भाई हैं, अगर वो M9 rootstock पर जाना चाहते हैं तो मेरा उनसे यही रहेगा कि अगर वैरायटी सिलेक्शन की अगर बात की जाए तो आप अगर स्पर पे काम करना चाहते हैं तो सिर्फ आप M9 पर Semi spur variety पे जाइए, जो कि आपको जेरोमैन, रेड ब्लॉक्स, King Roat, फैनजेड, Mema Mema star, ये जैसी वैरायटियाँ आपको इस पर ग्राफ्ट करनी है तो आपका पौधा काफ़ी अच्छा विगर लेगा और आपको प्रोडक्शन मिलेगी। अगर आप M9 पर स्पर टाइप जैसी वैरायटी लगाएंगे तो रिजल्ट आपको कहीं ना कहीं देखने के लिए ऐसे मिलेंगे जो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। ये देखिए, मैं इसे हर साल तीन चार सालों से क्रॉप ले रहा हूँ, ऐसा नहीं अच्छी खासी क्रॉप ले रहा हूँ, पर प्रोडक्शन की बात की जाए तो मैं 30 से 40 फ्रूट ही इस पर ले ले पा रहा हूँ फुल प्रोडक्शन। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो प्लांट की जो कैपेसिटी है वो बहुत कम है। पचास से साठ फ्रूट मेरा उस पर आ रहा है जो कि काफ़ी थोड़ा मेरा प्लांट स्ट्रॉन्ग है। ऑलमोस्ट मुझे सब के सब प्लांट जो है तीस से चालीस फ्रूट दे रहे हैं, जिससे क्वालिटी अच्छी बनती है। पर अगर प्रोडक्शन वाइज अगर हम बात करें तो मुझे वो जो मुझे यील्ड लेनी है वो मुझे प्रॉपर नहीं मिल पा रही। इसलिए जितने भी मेरे नए बागवान भाई है वो जब भी M9 पर पौधे लेते हैं तो वो स्पर टाइप में ना ले, चाहे वो लोकल नर्सरी हो चाहे वो इम्पोर्टेड पौधा हो, क्योंकि उसके जो रिज़ल्ट है वो कहीं ना कहीं आपको इस तरीके से ही तीन चार साल के बाद देखने को मिलेंगे, तो आपकी मजबूरी बन जाएगा उन्हें।